हेलो फ्रेंड्स आपका मेरी हेल्पिंग आई टीवी में बहुत बहुत श्वागत है महिलाओं तथा बच्चों की हर समस्या की समाधान तथा रोगों के देशी इलाज के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें नीचे दिया गया लाल बटन दबाए तथा घंटे का बटन दबाए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच पाए फ्रेंड्स आज मैं आपको कुछ ऐसे लच्छन बताने वाली हूँ जो गर्वती महिलाओं को आखरी समय में दिखने लगे तो समझिये की अब जल्द से जल्द ही आपके घर पर किलकारियां सुरू होने वाली हैं और आपके घर आने वाला है एक नन्ना सा महमान गर्ववस्था के नौमे महिने में हर गर्वती महिला या उसके घरवाले इंतजार करने लगते हैं कि ना जाने किस दिन ही पिरसव दर्द सुरू हो जाए और डिलेवरी का समय आ जाए तो यदि गर्वती महिला में यह लच्छण दिखने लगे तो समझ जाईए कि सिसू जन्म का समय आ गया है अब बहुत ही नजदीक सिसू जन्म होने वाला है तो चलिए जानते हैं इन लच्छणों को यदि गर्वती महिला का चेहरा उतर सा जाए यानि उसके चेहरे से हसी आदी गायब हो जाए और चेहरा मुर्जाया सा उदासी सी दिखने लगे तो यह संकेत होता है कि जल्धी सिसू जन्म का समय आने वाला है यदि गर्वती महिला को बच्चा बिल्कुल नीचे की तरफ सिम्टा हुआ सा समझ आए यानि पेट का निचला भाग कड़ा और बहुत भारी लगने लगे तो भी यह संकेत जल्धी सिसू जन्म की ओर इशारा करता है क्योंकि पिर्षव दर्ष से बिल्कुल आकरी चर्णों में सिसू नीचे की तरफ सिम्ट कर आ जाता है यदि गर्वती महिला को आकरी समय में बिल्कुल हलका हलका सा गाड़ा या पतला पानी जैसा समझ आए तो यह संकेत भी बताता है कि सिसू का जन्म जल्ध ही होने वाला है यदि गर्वती महिला को अपने सरीर में भारीपन लगने लगे और बिल्कुल ही उसकी उठने या बैटने की एक्छा ना हो और सरीर सुस्त सा पड़ जाए तो समझ ये कि जल्ध ही सिसू जन्म होने वाला है कभी कभी सिसू जन्म के पहले हलका हलका दर्द उठने लगता है जो कुछ देर होने के बाद अपने आप ही बंद हो जाता है यदि इस प्रकार का दर्द हो तो भी ये समझ लेना चाहिए कि अब सिसू जन्म का समय बहुत ही नजदी है तो फ्रेंट्स आज हमने उन लच्छनों को जाना जिने देखकर बताया जा सकता है कि सिसू का जन्म होने वाला है या जन्म का समय बहुत ही नजदी है इसी प्रकार के गर्वती महिलाओं तथा बच्चों से सम्मंदित वीडियोज देखने के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद